Hello दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे channel DXB Electrical Learning में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में रिले को होल्डिंग के बारे में। रिले को होल्डिंग का कनेक्शन कैसे होता है, इसका वायरिंग कैसे होता है, दोस्तों आज हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग हमारे वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे बता दूं, यहाँ पे जो रिले का जो डायग्राम है इसमें मैं कौन सा कौन सा टर्मिनल को यूज करने वाला हूँ दोस्तों, मैं सबसे पहले इसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे यहाँ पे तेरह नंबर है और यहाँ पे चौदह नंबर है, ये कॉइल का टर्मिनल है, हम इसको यूज करने वाले हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे नाइन नंबर, यहाँ पे लिखा है फाइव नंबर, फाइव के साथ चौदह भी लिखा हुआ है, हम इस दो टर्मिनल को यूज करने वाले हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे तो नाइन नंबर टर्मिनल यहाँ पर है और यहाँ पे चौदह नंबर यानी कि फाइव नंबर टर्मिनल यहाँ पर है और कॉइल का टर्मिनल दोस्तों यहाँ पर है। दोस्तों यहाँ पे हम पुश बटन का यूज कर रहे हैं। यहाँ पे एनसी जो पुश बटन है ये कंटेक्टर जिस टाइम में होल्ड रहेगा उस टाइम में इसको ऑफ करने के लिए काम में आता है। और यहाँ पे एनओ पुश बटन है, जिस टाइम में हमें रिले को होल्ड करना हो यानी कि ऑन करना हो, ये हम एनओ पुश बटन को यूज करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों हमने यहाँ पे एक ब्रेकर को लगा रखा है, या कि इसमें कोई शॉर्ट सर्किट होता है या इसमें कोई चेंजिंग करना हो, कनेक्शन को रिमूविंग करना हो, तो हम इसको यहाँ से ऑफ करके यहाँ पे हम कोई भी चेंजिंग कर सकते हैं। और दोस्तों हम बात करते हैं इसके कनेक्शन के लिए। दोस्तों इसमें कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, हमें इनकमिंग सप्लाई लाकर हमें ब्रेकर में कनेक्ट कर देना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, हमें इसी ब्रेकर से एक आउटगोइंग वायर को निकालना है और आउटगोइंग वायर को निकालने के बाद हमें क्या करना है, ये जो एनसी पुश बटन है दोस्तों इसका इनकमिंग जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों इस एनसी पुश बटन में कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, इस एनसी पुश बटन का जो आउटगोइंग टर्मिनल है यानी कि जहां से हम आउटपुट कनेक्ट करके निकालेंगे, हम यहां से एक वायर कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, सीधा लाकर जो एनओ का जो स्विच है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इस एनओ पुश बटन से इसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है हमें इससे एक वायर को निकालना है दोस्तों। इससे एक वायर को निकालने के बाद हमें क्या करना है, जो रिले का ए वन जो टर्मिनल है दोस्तों यानी कि तेरह नंबर टर्मिनल है, हमें वहाँ पे लाकर कनेक्ट कर देना है इस जगह पे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, अब हमें देखना है यहाँ पे जो एनसी पुश बटन है, एनसी पुश बटन का जो नीचे वाला जो टर्मिनल है दोस्तों यानी कि आउटगोइंग टर्मिनल है, हमें यहाँ से एक वायर कनेक्ट करके निकालना है। और निकालने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, जो रिले का चौदह नंबर टर्मिनल देख रहे हैं यहाँ पे, हमें यहाँ पे लाकर कनेक्ट कर देना है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हमें यहाँ पे लाकर कनेक्ट कर देना है दोस्तों। उसके बाद हमें क्या करना है, अब हम देखेंगे इस रिले का जो नीचे का जो भाग है यानी कि ए वन जो टर्मिनल है दोस्तों रिले का, हमें यहाँ से एक वायर को उठाना है दोस्तों। यहाँ से एक वायर उठाने के बाद हमें क्या करना है, जो रिले का यानी नाइन नंबर जो टर्मिनल है दोस्तों, यानी कि इसमें दिया हुआ है डायग्राम में ग्यारह नंबर और नाइन नंबर, तो हमें नाइन नंबर टर्मिनल में लाकर कनेक्ट कर देना है इस तरह से।
उसके बाद दोस्तों हमें जो बारी आता है हमें न्यूट्रल कनेक्ट करने के लिए, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, हमें यहाँ से एक न्यूट्रल वायर को भी उठाना है और न्यूट्रल वायर को उठाने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ से वायर उठाने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे जो रिले में ए टू जो टर्मिनल है दोस्तों हमें यहाँ पे लाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। यहाँ पे दोस्तों ये जो कनेक्शन है ये एसी और डीसी के लिए, एसी सप्लाई के लिए और डीसी सप्लाई के लिए ये दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, दोनों में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे एसी सप्लाई देते हैं फिर भी यही कनेक्शन रहेगा, अगर आप डीसी सप्लाई देते हैं फिर भी यही कनेक्शन रहेगा और इसको होल्डिंग करने के लिए। दोस्तों इस तरह से हमारा जो वीडियो है कंप्लीट हो रहा है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए।